हाई गाईज मेरा नाम है जतेनागरवाल आप जुड़ चुके दे बुल ओफ दलास्ट्रीट चानल के साथ आज हम एक बहुत इंट्रेस्टिंग वीडियो करने वाले हैं एक ऐसा शेयर है जिसका नाम आप सबने सुनाएं थम्रेद लेके विसे नाम पता चली गया और अगस् यह लगता है कि काफी अच्छी रिटरंस दे सकता है आपको आने वाले अगले 12-18 महीने में अब है क्या अच्छी रिटरंस की डेफिनेशन यहां पर सब लोगों की अलग हो सकती है मेरा यहां पर टार्गेट है कि 50% हमें यहां पर प्राइस एप्रेसिशन देखने को मिल सक को अगर आप longer term sustain कर लेते हैं तो फिर बहुत अच्छी रिटरंस आपकी generate हो जाती है तो moneycraft में जब हम अपनी रिटरंस disclose करते हैं I think last भी जब हमने चेक करी थी तो they were you know roaming somewhere around the 26% mark जो कैगर आ रही थी हमारी which I think is very good तो हमें को ऐसी दिक्कत नहीं है but this stock also can add you know a lot of value in your portfolio तो मुझ अच्छे से intact है अब personally मैं आपको पहली बता दू मैं मारूती Suzuki का current customer नहीं हूँ हाँ बट जब मेरे ख्याल से past में आप जाके देखेंगे तो हमेशा कोई ना कोई मारूती Suzuki की गाड़ी रही है घर में currently नहीं है also एक चीज है कि अभी भी इसका market share बहुत जादा है तो almost every second car that is sold even today is मारूती Suzuki तो ये चीज आपको याद रखनी जरूरी है कि market share बहुत जादा है और बहुत जगाओं पे लोग preference इसी को देते हैं yes there are companies like Tata who are really pushing right महिंदरा हो गई तो ये सब बहुत अच्छे जे push कर रहे है products बहुत अच्छे ला रहे है designs बहुत अच्छे आ रहे हैं इनके but still मारूती Suzuki is very very dominant in its field और financial performance पे अगर आप judge करें तो Tata Motors साफ fundamentally नहीं खरीच सकते because I think पितले दो साल से losses हर quarter declare हो रहे हैं उस company की तरफ से billions of dollars की losses वो declare कर चुके हैं yes उसका bottom लग गया था share का बिलकुल उसमें value इतनी थी और उसे साब से share का भाव नहीं बचा था तो उसमें एक rally देखने को आपको मिली और उसमें हमने भी पैसा कमाया आपने भी कमाया होगा बट अगर fundamentally मैं सारी चीजे देखू तो I think Maruti Suzuki is a very very well positioned company और कहीना कहीं इसके अंदर आपको पैसा बहुत अचा हुआ बनता हुआ देख सकता है तो चलते हैं इसका chart समझते हैं इसमें इसा क्या पर चलेंगे मैं chart भी post कर दूँगा telegram channel पर भी इसके और in-depth discussion हम कर लेंगे बात में मैं trading view पर भी chart डाल दूँगा बहाँ पर भी follow कर सकते हैं आप जहां से मुझे follow करना चाहें जहां जुड़ सकते हैं screen पर चलके discussion करेंगे एक चीज़ लेकिन और मैं यहां पर कहना चाहू तो rally in में आ चुकी है तो आ चुकी है definitely बट होता है कि autos या auto ancillary companies भी cyclical होती है cycle थोड़ी लंबी होती है बट होती cyclical है तो उपर नीचे उपर नीचे जाती रहती हैं यह तो कहीना कहीं इसमें हमें ध्यान देना पड़ेगा कि हम सही जगा पे enter करें और सही जगा पे exit कर ज stop loss इसके अंदर बहुत ज़रूरी है बट fundamentally जो एक bottom सा लग गया है जो एक पर sales में dip आना था खतम होना था semiconductor की जो shortage चल रही थी उसके जो production cuts होने थे वो सब मुझे लग रहा है कई ना कई fundamentally ground पे खतम होता जा रहा है और अब इनकी sales बढ़नी ही चाहिए और अगर sales तो अब हम उसी पर focus करेंगे उसी basis पर काम करेंगे and एक stop loss अच्छे से लेके चलेंगे क्योंकि by chance ये thesis अगर play out नहीं होती तो हमें इसके अंदर फसना नहीं है तो technical chart के ओपर बहुत ज़रूरी है कि हमाए पस एक decisive stop loss हो जो कि मैं आप logo को दूँगा इसके अंदर तो उसको follow करना है उसके नीचे जाएगा मैं अपने shares भी बेच दूँगा अगर किसी client को दिला रख है वहां पर भी विकवा देंगे और आप logo को भी मेरे अगर ऐसी thesis पर buy करने तो बेच के बाहर निकल जाना है बल लेटेस से stop loss है नहीं होता तो I think next 12-18 months में आपको अच्छा खास है आपर returns देखने को मिल सकती है अगर मैं consider कर लूँ कि 8000 का share price है थोड़ो पर नीचे होगा तो आप मान सकते हैं कि 12000 तक ये share जा सकता है चार्ट पर देखेंगे एक बार ढंक से उसको भी target को समझेंगे बट बात यही है कि इसमें again मैं बार-बार कह रहा हूँ ये चीज़ at the cost of sounding repetitive stop loss follow करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऐसा ही चार्ट structure हमें और companies में दिखा था एक-दो companies थी जिनका बहुत ही beautiful chart structure था जिसमें similar study हमने apply करी थी and उन में से के United Spirits जो कि मैं आपर discuss कर चुका हूँ एक podcast के अंदर भी और telegram पे तो मैंने पूरी research share करी थी yes there are a few things that we do not like to disclose क्योंकि वो हम अपना अभी proprietary build कर रहे हैं उसको तो वो हम अभी disclose नहीं करते but उसी research का कही ना कही aspect इसमें use हुआ है and that is how we have got this share but इनके अंदर stop losses ज़रूरी होते है and USL के अंदर जो एक तेजी थी जो शाड़े 600 के उपर का हमें उसमें breakout अगरा दिखा था उसके बाद आप देख सकते हूँ share एक बार को तो 1000 उपर ही चला गया था और बहुत जल्दी गया था yes it has corrected but I think USL should become maybe 3X, 4X, 5X in the next 5 years तो मैं उसी हिसाब से मान के चल रहा हूँ maybe इसमें 10 साल की अगर rally हमें दिखे तो हो सकता है कि यह बहुत बड़ी company बनती हुए यहां से दिखे it has a lot of potential the chart has a lot of potential fundamentally also the company has a lot of potential अभी हमने देखा यह है कि वो किस तरीके से Guinness जो beer है उसको इंडिया में ला रहे है and that will be through United Spirits Limited थोड़ी मेरे को IPL की bidding in की जमीन है कहीं कहीं RCB की but apart from that I think USL looks good as well तो उसी research का part है इसी research से हमने special series fund भी बहुत पहले launch किया था जो अब हम continue नहीं करते किसी के लिए भी तो वो सारी चीजे कहीं न कहीं you know integrate हुई है तो इसी लिए मैं कहना हूँ उस research में सारे analysis में सारी study में the only way to minimize risk was to follow that stop loss तो उसको follow करना ज़रूर है screen पे चलता है अपना जो हम खुद से काम करते रहते हैं कुछ ना कुछ और थोड़ा चार्ट को cluttered हो जाता है फिर अपनी जो खुद की proprietary चीजे हम develop कर रहे हैं या अपना analysis जो develop कर रहे हैं वो मैंने definitely extra हटाया हुआ है बट यहाँ पे आपको इतना simple तरीके में मैं समझाने वाला हूँ कि आपको कहीं पे भी एक चीज ये ना लगे कि I am withholding some information with me क्योंकि वो मैं नहीं कर रहा हूँ वो हमारा proprietary system अभी पूरी थरीके से prepared नहीं है कि मैं उसको आप लोग के साथ share कर सकूँ बट जो मेरा existing system है उसमें उसको merge करके ही मैं आपको levels दे रहा हूँ उसमें उसको merge करके ही मैं आपको बता रहा हूँ कि यहां से चलने की expectation बहुत ज़्यादा है तो सबसे पहली चीज क्या है सबसे पहली चीज यह यह and again guys proprietary system में ऐसा नहीं हम नए indicators बना रहे हैं कुछ है यह वो है interpretation ही है हमारा से काम कर रहे है and वो काम लगातार चली रहा है so आप इसके अंदर देखें सबसे पहले क्या है मैंने बहुत ही simple तरीके से weekly level पे आपको एक तो stop loss दे दिया है 8128 आपको level आ रहा है आप 80-100 मान के चलें उसके नीचे जाए बेच दें अगर आपको लगता है कि जतने यहाँ पे भी एक support line है देखो यहाँ पे भी एक support line है बिल्कुल है but मैं नहीं चाहता है कि आप ज़्यादा risk ले volatility में हमारे इसाब से यहाँ पे जो breakout आया है इसको sustain करना चाहिए नहीं करता क्योंकि देखो अभी भी अगर हम weekly पे देखे तो candles अच्छी नहीं बन रही है तो अगर नहीं करता sustain for some reason वैसे अभी sustain कर रहा है but candles वो बड़ी-बड़ी नहीं है मारू-बोजू type नहीं है proper आपकी body वाली candles नहीं है doji kind of formations है तो अगर लेट से sustain नहीं करता तो मेरी recommendation यही है ज़्यादा दिमाग ना लगाए exit कर दे हम कुछ और buy कर लेंगे तो हमारे लिए stop loss follow करना extremely extremely important है यहापे और वो चीज आपको यहापे करके चलनी है 8100 होगे आपका stop loss अब जो मैं कह रहा हूँ कि इसका लेट से 50% ही चलेगा move का बट हमें लग रहा है क्योंकि time correction हो गई है यहापे तो इसको 100% यह move वापस देना चाहिए और मैं यह नहीं कहा रहा percentage wise 100% move वापस है 100% की मुझे उमीद नहीं है मुझे है कि जो price wise है उतना ही अगर यह और दे दे which is 50% from here right कि अगर 8000 का मैं 50% कर दू तो मैं 12000 पर पहुँच जाऊँगा तो उसकी मुझे उमीद है तो percentage wise में काफी लोगों के targets मेरे से match करेंगे क्योंकि उनको होता है कि अगर यह 100% यहाँ से बड़ा है तो जब breakout आया तो कम से कम 50% इसको चलना चाहिए जो कि मुझे भी लगता है इसको करना चाहिए target wise देखा जाए तो मेरा target price में 12000 के round का कहीं पर आ रहा है मैं इसमें कोई Fibonacci नहीं लगा रहा कुछ नहीं लगा रहा again जब यह चलना शुरू करेगा और जब इसका एक major breakout आएगा which is at 10,000 levels यह 10,000 का हुआ नहीं था मेरे क्याल से इस candle पर अगर हम देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसका high था 9996.4 का जी हाँ तो 10,000 का share हुआ नहीं था बड़ मुझे लग रहा है तो आपको एक बहुत अच्छी rally और आगे देखने को मिल सकती है यह इसकी पहली resistance होगी जो कि मुझे लगता है इसको जटके से निकाल देनी चाहिए यहां पर रुखना नहीं चाहिए तो मेरे क्याल से target आपके 12,000 केस के अंदर आ जाने चाहिए and this stock should do well daily chart पे अब एक बार हम चलते है daily chart पे आप देखेंगे recently breakout आया है और वो hold हो रहा है daily पर भी खाली weekly पर नहीं daily पर भी hold हो रहा है और उपर का एक जो level है जो मैंने draw किया हुआ है उपर की जो wix निकल भी थे उसके वज़े से वो level भी hold हो रहा है तो कहीना कहीं चलेगा बट अभी हमें और timeframes की ज़रत नहीं है क्योंकि हम positional trade करना चारहे है यहाँ पर 12-18 महीने की हमें उमीद है यहाँ और आप पूछ सकते हो कि timeframe इतना लंबा क्यों क्योंकि मुझे लग रहा है मैं आपको थोड़ा timeframe ना खीच के बता रहा हूँ है यहाँ पर लेट से यह चीज 6-12 महीने में जाती है आप भी बहुत खुश होगे मैं भी बहुत खुश होगा बट 12-18 महीने I think is very fair considering की मुझे नहीं पता की rotational basis पर rally इधर auto sector में कब आईगी और कितनी आईगी अभी sustain कर रहा है levels अभी सब कुछ अच्छा लग रहा है but a lot of auto companies are not doing well especially जो two wheelers वगेरा हो गई न वो बहुत ही खराब performance दे रही है उनके PE ratios बहुत सस्ते हो गई है तो कहीना कही मुझे लगता है कि उनके अंदर भी इसको नहीं छोड़ना है यहाँ पे इसके नीचे जाता है तो bye bye कर देना weekly पे मैंने आपको दिखा दिये कितना प्यारा stop loss है आपका plus guys Maruti Suzuki fundamentally बहुत strong company ऐसी कोई बड़ी दिक्कत नहीं है इस company में yes मुझे personally cars थोड़ी इनकी कम पसंद आती है but ऐसी बात नहीं है कि गाणिया बहुत खराब है आप yes कह सकते हो कि crash testing वगरा में जादा नहीं आती हूपर but they are working and आप अभी भी देखो तो बहुत लोग को यह रते कि पहली गाड़ी Maruti हो service कहीना कहीं बहुत सस्ती है Maruti की resale value भी भी Maruti की बहुत अच्छी है तो मेरे को वैसे लगता है कि Maruti का जो एक brand perception है वो कहीना कहीं जब भी कोई two wheeler से जाता है तो उसको मेरी ख्याल से Maruti ही सबसे पहला नाम समझ आता है and वो कहीना कहीं मुझे लग रहा है कि इसमें play होता हूँ आपको future में अभी दिखेगा and again guys वो ही बात है हम को तो मैं अच्छी sizable position लूँगा इसके अंदर stop loss रखूँगा and you know मैं इसके अंदर अपना आराम से invest करूँगा, trade करूँगा जो भी आप इसको कहना चाते है कुछ लोगों के लिए एक डिर साल investing यह होती है हम अगर एक डिर साल के लिए कोई position उठाते है हम उसे positional trade ही कहते है क्योंकि हमें पता है कि वो position हमने जो उठाई है वो trade के लिए ही उठाई है उसको बेचना ही है मैं ultimately, अगर हम invest कर रहे होते हैं तो हम normally यही सोच के invest करते हैं कि उसको हमें नहीं बेचना यह रही इसकी thesis पूरी मैंने बहुत chart simplify करके डाला है मैंने in fact chart से सब चीज हटा दी मैंने सिफ lines बना दी हैं आपके लें price action पे एक काम कर रहे है price action ही मैं अपने सारे students को पढ़ाता हूँ क्योंकि इसी के basis के उपर हमारी सारी interpretation, implementation आ रही है future में तो अगर price action आपको clear है तो आपको घबराने की कोई दिक्कत ही नहीं है आपको कुछ और सोचना ही नहीं है price action के basis पे रहो यहाँ पे यह level गया तो मैं भी बेच दूँगा सब का बिकवा देंगे किसी कवास position नहीं रहेगी मैं आपको पहली बता रहा हूँ कहीं आप सोचें कि भाईया लेके बैठे रहें देख लें नीचे कहां तक आता है हम नहीं करेंगे इसके उपर आएगा वापस और अगर हमारे को confirmation मिल रही हुए हमारे system से तो फिर हम definitely इसके अंदर वापस enter कर जाएंगे बट यह आपका stop loss मेरे को बहुत उमीद है इससे मैंने position बनानी शुरू कर दी यह stock के अंदर मेपर positions हैं इसके अंदर कुछ-कुछ clients को भी buy करा दिया है बट अगर आप लोगों को comfort नहीं आ रहा तो फिर आप इसको skip कर सकते हैं आप पहला target लेकिन 10,000 का तो play करी सकते हो उसमें मेरे को कोई दिक्कत नहीं लग रही आप यहां लें आपका stop loss बहुत छोटा है 10,000 का target अगर जल्दी आ जाए तो बहुत दी अच्छी बात रहीगी बट मुझे लग रहा है 10 के ओपर भी यह 20% वहां से दे जाएगा तो 12,000 का ही हो जाएगा तो मुझे लग रहा है वो इसी movement के वज़े से लग रहा है which you know went from let's say 4,000 to 8,000 तो 100% की rally थी तो मैं उसकी 50% यह expect करना हूँ price में same expect करना हूँ कि भी यह 4,000 यह दिये तो 4 यह ही दे जाएगा of course percentages work that way तो ऐसा नहीं है कि मैं अपनी मर्जी से बना रहा हूँ बट मेरको लग रहा है कि कही ना कही हमें यहाँ पर एक अच्छी rally देखने को मिल सकती है so यह chart था जो कही ना कही मेरको लग रहा था मैं आप लोगों से discuss करूँ and you know hopefully यह chart आपको अच्छी returns दे सके future में मेरा और कोई मकसद नहीं था इस वीडियो को बनाने का इसमें कोई extra content नहीं जा रहा है इधर उदर मैंने अपनी तरफ से disclose करना था कर दिया थोड़ा fundamentally और हमें auto story अगरा कि अगर बात करनी होगी वो maybe मैं telegram members के साथ कर लूँगा वो better रहेगा यहाँ पर मुझे लगता नहीं उसके कोई खास views आएंगे तो यहाँ पर हम उसको और discuss नहीं करेंगे but yes you can look at this talk you can look at this chart and I think आप लोगों को अच्छी returns यहाँ पर मिल सकती है तो अपना analysis ज़रूर करें videos are made for educational purpose आप यह ना सोचें कि एक investment advice है अगर आप हम ऐसाथ moneycraft में जुड़ते हैं तो those things discussed over there can constitute an investment advice अगर आप और हम agree करते हैं साथ में काम करने के लिए because moneycraft is my CB registered investment advisory form so guys thank you so much for watching this one I hope you really like this video see you in the next one bye bye Jai Hind Jai Hind Jai Hind